हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel VeerBuildhouse Engineering में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एडमिक्सर्स के बारे में जो Concrete में हम यूज़ करते हैं या फिर एडिटिव। ये देखिए, बहुत सारे ऐसे इंजीनियर्स हैं जिन्हें ये चीज़ें शायद पता ना हो या फिर वो कंफ्यूज हो कि ये किस काम में आते हैं। तो आज के वीडियो में यही बात करेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब बात करते हैं हम एडमिक्सर्स के बारे में। ये आपके दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट आपके आते हैं chemical admixtures, दूसरा होता है मिनरल्स। ये अगर हम बात करें इनमें तो ये यूज़ क्या कर पाउडर फॉर्म में, केमिकल फॉर्म में आते हैं और ये जो है हम यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ इसकी प्रॉपर्टीज़ को मॉडिफाई करने के लिए, ना कि क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए। बहुत सारे इंजीनियर्स को ये लगता है कि इससे क्वालिटी जो है इम्प्रूव हो जाती है, या फिर मान लीजिए जो हम Concrete बना रहे हैं ये Concrete की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी या फिर बहुत कुछ हो जाएगा। तो ये बिल्कुल ना सोचें, इससे सिर्फ प्रॉपर्टीज़ में मॉडिफाई होगी, क्योंकि जो स्ट्रेंथ है या फिर इसकी क्वालिटी है वो तो आपके मेन इंग्रेडिएंट जो है उन्हीं पर डिपेंड करेगी। अब ये जो है आपके एयर इंटरनर्स हो सकते हैं, उसके बाद वाटर रिड्यूसर्स हो सकते हैं, सेट रिटार्डर्स हो सकते हैं, सेट एक्सेलेटर्स हो सकते हैं, सुपर प्लास्टिसाइजर हो सकते हैं। ये कुछ जो हैं आपके एडमिक्सर्स हैं। तो इनका यूज़ करके हम क्या कम ज़्यादा करते हैं, सेटिंग टाइम हुआ हमारा, या फिर वाटर सीमेंट रेशो, जैसे कि आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर लेकर जाना है अपना Concrete, तो उस कंडीशन में हम इसे यूज़ करते हैं, या फिर सेटिंग टाइम कम ज़्यादा करना है तो इस परिस्थिति में हम इसे यूज़ करते हैं और फिर इससे हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर लेकर जाते हैं। प्लेस यानी कि मैं यहाँ पर स्थान की बात कर रहा हूँ, तो आपको एक स्थान से या फिर एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने के लिए ये हेल्प करता है। आप अगर इसकी स्टडी करना चाहते हैं तो I S nine one zero three one nine double nine इस पर आपको ये मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.